दोस्तों जो सैमसंग की एस सीरीज़ है वो काफ़ी प्रीमियम है और ये डायरेक्टली आईफोन को कंप्लीट करने के लिए बनी हुई है, तो डेफिनेटली ये आपको कंप्लीट पैकेज तो डिलीवर करती करती है। और आज की इस video में हम इसको कंपेयर करेंगे मोटोरोला के हाई एंड फ्लैगशिप फोन के साथ में, जो कि है Motorola Edge 30 Ultra 5G, और जानेंगे कि आपके रिक्वायरमेंट के हिसाब से कौन सा स्मार्टफोन सही रहेगा। इस video में आपके सभी डाउट्स क्लियर होने वाले हैं, तो video का एंड तक की जरूर से देखिएगा। दोस्तों latest unboxings and tech related videos देखने के लिए मेक श्योर के चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम लोग यहाँ पे video की स्टार्टिंग करते हैं इसके डिस्प्ले से। तो आपको सैमसंग में 6.1 इंचेस का यहाँ पे काफी कॉम्पैक्ट सा फोन होने वाला है। तो आप अगर इस वाले फोन को अपने हाथ में लेंगे तो काफी ज्यादा आपको इन हैंड फीलिंग काफी अच्छी मिल जाएगी। वैसे मोटोरोला में आपको 6.67 इंच का आपको डिस्प्ले मिल जाता है, जो कि फोन काफी बड़ा है, काफी बल्कि फील होगा। लेकिन इसके भी कुछ अपने अलग से फायदे हैं, जैसे कि आप अगर इसमें गेमिंग करते हैं, वीडियोस वॉच करेंगे तो बड़ी स्क्रीन होने की वजह से काफी मजा आएगा। बाकी दोनों में आपको फुल एचडी वाला आपको रेजोल्यूशन मिल जाता है, एमोलेड पैनल मिल जाएगा, तो आपको कलर्स काफी पंची देखने मिल जाएंगे। लेकिन एक चीज है जो कि मोटोरोला ने हमको प्रोवाइड की है, वो इसका कर्व डिस्प्ले, जो कि हमको सैमसंग में देखने को नहीं मिलता है। तो डेफिनेटली ये कर्व डिस्प्ले की होने की वजह से ये फोन काफी प्रीमियम लगेगा। आप अगर इस वाले फोन को बाहर निकालेंगे तो डेफिनेटली हर कोई इसको देखेगा। बाकी जो प्रोटेक्शन है वहां पे सैमसंग काफी आगे निकल जाता है। कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 की मिल जाती है और मोटोरोला ने यहाँ पे कंप्लीट कंजूसी करी है, सिर्फ और सिर्फ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 की दी है। बाकी जो स्क्रीन रिफ्रेश रेट है आपको सैमसंग में 120 हर्ट्ज का मिल जाता है, जो कि अच्छा है, लेकिन मोटोरोला में आपको और भी ज्यादा बेटर मिल जाएगा, 144 हर्ट्ज का मिल जाता है। और जो ब्राइटनेस है सैमसंग में हमको यहाँ पे 1715 इसकी मिल जाती है, वजह के मोटोरोला में हमको यहाँ पे 1215 इसकी मिलती है। दोनों ही डिस्प्ले काफी ब्राइट है, धूप में जाएंगे कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन सैमसंग का फोन आपको और भी ज्यादा ब्राइटनेस प्रोवाइड करेगा, तो उसमें आपको और भी ज्यादा मजा आएगी। बाकी आपको दोनों में HDR10+ का सपोर्ट मिल जाता है, लेकिन जो डॉल्बी विजन का सपोर्ट है वो आपको सैमसंग में नहीं मिलता, मोटोरोला में देखने को मिल जाता है। तो देखा जाए सैमसंग वाला फोन आप लोग तभी लीजिएगा जब आपको डिस्प्ले की जो प्रोटेक्शन है वो अच्छी चाहिए हो और जो ब्राइटनेस लेवल है वो अगर आपको और भी ज्यादा बेटर चाहिए हो तो फिर आप लोग सैमसंग की तरफ जाइए। लेकिन वही जगह मोटोरोला के फोन में जो फीचर्स है और भी ज्यादा बेटर है, जैसे कि आपको इसमें जो डिस्प्ले का साइज मिलता है काफी बड़ा है, कर्व्ड पैनल है, 144 हर्ट्ज का हाई स्क्रीन रिफ्रेश रेट है, डॉल्बी विजन है, तो जिसकी वजह से आपको कलर्स काफी अच्छे मिल जाएंगे। तो ये फीचर्स आपको मोटोरोला में अच्छे मिल जाते हैं, अब चॉइस आपकी है। अगर यहाँ पे बात की जाए चिपसेट की, तो यहाँ पे देखिए दोनों में आपको क्वालकॉम वाली ही चिपसेट मिलती है, लेकिन सैमसंग में आपको काफी लेटेस्ट मिल जाती है। स्नैपड्रैगन आपको 8 जेन 2 मिल जाएगी और ये बेसिकली 4 एन एम पे बेस्ड है, जिसके एंटुटू स्कोर आपको साढ़े बारह लाख के ऊपर देखने को मिल जाएंगे। मोटोरोला में भी हमको क्वालकॉम वाली मिलती है, स्नैपड्रैगन 8 प्लस जेन 1 मिल जाएगी, ये भी 4 एन एम पे बेस्ड है। देखिए यहाँ पे नैनोमीटर काफी कम है, तो आपको बैटरी का बैकअप काफी ज्यादा अच्छा देखने को मिल जाएगा। और इसके जो एंटुटू स्कोर है वो आपको 10 लाख के करीब करीब देखने को मिलेंगे। तो देखा जाए तो परफॉर्मेंस आपको दोनों में एकदम टॉप नॉच मिलेगी, लेकिन अगर हमको किसी एक को चूज करना हो तो वो होगा सैमसंग, क्योंकि इसकी चिपसेट और भी ज्यादा पावरफुल है। अगर यहाँ पे बात की जाए सॉफ्टवेयर की, तो यहाँ पे जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है आपका दोनों में एकदम नेक्स्ट लेवल वाला आपको रह-, रहने वाला है। काफी स्मूथनेस आपको देखने को मिल जाएगी। सैमसंग में आपको वन यूआई मिल जाता है, एंड्रॉइड 13 पे बेस्ड है।
मोटोरोला में आपको यहाँ पे कंप्लीट स्टॉक एंड्रॉइड मिल जाता है जो कि एंड्रॉइड 12 पे बेस्ड है। बाकी दोनों ही फोन्स में आपको एक हार्डवेयर लेवल की सिक्योरिटी मिल जाती है जिसके थ्रू आपका पर्सनल डेटा बहुत ही ज़्यादा सिक्योर रहने वाला है। लेकिन जहां बात आती है अपडेट्स की, वहां पे सैमसंग आगे निकल जाता है। इसमें देखिए पहली बात तो हम, हमको इसमें एंड्रॉइड 13 मिलता है, प्लस हमको 4 साल तक की हमको इसमें सिक्योर आई मीन जो एंड्रॉइड अपडेट्स है वो देखने को मिल जाएंगे, यानी कि 13 है तो 14, 15, 16, 17 मिल जाएगा। मोटोरोला वाला फोन एंड्रॉइड 12 के साथ में आता है और इसमें मोटोरोला ने यहाँ पे ये प्रॉमिस किया है कि हम इसमें 3 साल तक की अपडेट्स देंगे, तो 12 है तो 13, 14, 15 तक ही जाएगा। तो इस मामले में डेफिनेटली सैमसंग आगे निकल जा सकता है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो सैमसंग वाला फोन सॉफ्टवेयर में भी विन कर जाता है। इसके बाद अगर यहाँ पे बात की जाए बैटरी की, तो यहाँ पे सैमसंग में हमको बैटरी का साइज काफ़ी कम मिलता है। इसका रीजन यही है कि डिस्प्ले का साइज भी काफ़ी छोटा है, तो आपको बैटरी बैकअप के साथ में कोई भी इशू नहीं आएगा। Three thousand nine hundred M H की बैटरी मिल जाती है, 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग को फोन सपोर्ट करता है, लेकिन चार्जर आपको इसमें इन द बॉक्स में नहीं मिलेगा। और जब मैंने सैमसंग का S twenty one F E five G buy, buy किया था तो उसमें भी मुझे अलग से ही चार्जर बाय, मतलब, खरीदना पड़ा था, ये जो आप देख पा रहे हैं। बाकी यहाँ पे सैमसंग में हमको कुछ प्रीमियम फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे कि फास्ट वायरलेस चार्जिंग का, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट मिल जाता है। और मोटोरोला की बात की जाए तो हमको ऐसे कुछ प्रीमियम फीचर्स नहीं मिलते, लेकिन अगर इसके बैटरी सेटअप की बात की जाए तो हमको four thousand six hundred ten M H की बैटरी मिल जाती है। और जो फोन में हमको यहाँ पे 125 वाट का चार्जर हमको इसमें इन द बॉक्स में मिल जाता है। तो देखा जाए अगर आपको बैटरी का बैकअप और चार्जर से अगर आपको मतलब है तब फिर आप लोग मोटोरोला की तरफ जाइए, लेकिन अगर आपको कुछ प्रीमियम फीचर्स अगर आपको एंजॉय करना हो चार्जिंग को लेकर के, तब आप लोग सैमसंग की तरफ जाइए। अगर यहाँ पे बात की जाए सिक्योरिटी की, दोनों में आपको यहाँ पे फेस अनलॉक ऑप्शन मिल जाता है, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पे बात की जाए कैमरास की, तो देखिए यहाँ पे सैमसंग में आपको 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिल जाता है, ओ I S के साथ में आता है। 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड कैमरा है, 10 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस है, अगेन ये भी आता है ओ I S के साथ में। टेलीफोटो लेंस जो होता है वो बेसिकली यहाँ पे जो जूमिंग के लिए काम आता है। मोटोरोला की बात की जाए तो यहाँ पे हमको 200 मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलता है जो कि ओ I S के साथ में आता है। 50 मेगापिक्सल का अल्ट्रावाइड कैमरा मिलेगा और 12 मेगापिक्सल का हमको इसमें एक पोर्ट्रेट लेंस मिल जाता है जो कि बेसिकली एक टेलीफोटो लेंस की ही तरह मतलब काम करेगा जूमिंग के लिए। बाकी वीडियो शूट आप लोग दोनों में यहाँ पे एट के तक ही कर पाएंगे। अगर यहाँ पे बात की जाए सेल्फी कैमरे की तो आपको सैमसंग में बारह मेगापिक्सल की मिलती है और मोटोरोला में आपको 60 मेगापिक्सल की मिल जाएगी। यहाँ से भी आप लोग वीडियो शूट यहाँ पे फोर के तक ही कर सकते हैं, तो ये भी काम काफी सही किया गया है। कई सारी कंपनीज खाली फुल एचडी तक की खाली दे रही है। तो कैमरे के लिए आप लोग दोनों में से किसी फोन को चूज कर लीजिए, क्योंकि दोनों ही फोन के जो कैमराज हैं बहुत अच्छे परफॉर्म कर रहे हैं। चाहे तो इनमें डिटेल्स हो गई, एज डिटेक्शन हो गया, डायनेमिक रेंज हो गई, सभी कुछ इनका काफी ज्यादा कमाल का है। तो कैमरे को लेके आपको आप लोग दोनों में से किसी फोन की तरफ चले जाइए, कोई भी आपको इशू नहीं होने वाला है। इसके बाद अगर वेरिएंट एंड रेट की बात की जाए तो आपको सैमसंग में बेसिकली दो वेरिएंट देखने को मिल जाएंगे, लेकिन मोटोरोला फोन जब लॉन्च हुआ था तब तो उसमें एक ही वेरिएंट था, लेकिन अब शायद इसमें दो वेरिएंट आ चुके हैं। में बारह जीबी रैम का भी वेरिएंट एडअप हो चुका है। अगर यहाँ पे बात की जाए इनके रैम और रोम की, तो यहाँ पे सैमसंग में आपको ध्यान देने की जरूरत है। आपको जो बेस वेरिएंट है वन ट्वेंटी एट जीबी वाला, इसमें जो स्टोरेज टाइप है वो आपको U F S four point O की देखने को नहीं मिलेगी, U F S three point one की ही देखने को मिलेगी। लेकिन जो इसका हायर वेरिएंट है टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला, वहाँ पे आपको U F S four point O की स्टोरेज मिल जाएगी, तो वो काफ़ी फास्ट होगी। बाकी मोटोरोला में ऐसा कोई झंझट नहीं है, इसमें जो रैम और रोम की जो स्पीड है थोड़ी सी कमी मिलेगी आपको सैमसंग से, क्योंकि आपको L P D D R five और U F S three point one की स्टोरेज मिलती है। तो डेफिनेटली यहाँ पे भी सैमसंग ही विन कर जाता है अ, अगर आप लोग यहाँ पे हाई वेरिएंट लेते हैं इसका। अगर यहाँ पे बात की जाए, अ, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू की, तो देखिए यहाँ पे सैमसंग वाला फोन एक यहाँ पे काफ़ी सही डील लेकर के आता है। जैसे कि आपको इसमें जो डिस्प्ले मिलता है उसकी प्रोटेक्शन काफ़ी अच्छी है, ब्राइटनेस लेवल इसका काफ़ी अच्छा है, लेकिन क्वालिटी में कहीं ना कहीं ये मोटोरोला से थोड़ा सा डाउन है। इसके बाद जो इसकी चिपसेट है वो बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है। बाकी जो सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस है दोनों में अच्छा है, लेकिन जो अपडेट्स हैं उसके मामले में सैमसंग थोड़ा सा आगे निकल जाता है। लेकिन हाँ, जो वायरलेस चार्जिंग और जो रिवर्स वायरलेस चार्जिंग जैसे प्रीमियम फीचर्स हमको इसमें मिलते हैं वो हमको मोटोरोला हमको प्रोवाइड नहीं कर रहा है। बाकी अगर मोटोरोला की बात की जाए तो इसका जो डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, बाकी जो बैटरी, अ, का साइज़ काफ़ी बड़ा है और जो 125 वाट का चार्जर आपको इसमें दवा से मिलता है, तो ये भी चीज़ इसमें काफ़ी कमाल की है। तो I hope कि आपके सभी डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो यहाँ पे वीडियो को एक लाइक जो कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब जो कीजिए अगर आप लोग मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं।